चलेव सीधे ले चलते हैं आपको रायपूर जहां पर सूबे के मुख्ध मंत्री विश्णु देव साय की प्रेस कॉनफरेंस चल रही है और जितनी हम लोग कलपना नहीं किये थो से भी ज़्यादा बड़ी सबस्ता हम लोग को दिलाने का काम किया च्वान सीट हमारी पार्टी ने हासिल किया और कल 13 दिसंबर को सबद करना शमारों साफ जिसमें हमने स्वहम मुख्यमत्री के रूप में सबद लिया आदाने स्री अरुन साव जी ने डिप्टी स्यम के रूप में सबद लिया आदाने स्री विजय सर्मा जी ने डिप्टी स्यम के रूप में सबद लिया और ऐसे सब्दगर्ण समारों में हमलों का सुखा में था कि हमलों को आशिरवाद देने हमारे देश के असवस्वी प्रधान मंत्री सिरी तरेन मोदी जी पधारे थे देश के ये स्वस्विल गिरिये मंत्री आदर ने अमीत साथी बढ़ा रे थे हमारे पार्टी के राउस्ट्री अध्याप छे आदर ने देपी नंदा साहब बढ़ा रे थे और कई केंद्रिये मंत्रीगान बढ़ा रे थे कई राजियों के मुखमंत्री एदर ने योगी आदीत नाथ मीं बढ़ा रे थे और भी बहुत लोग बढ़ा रे थे हम लोग के मादब से बहुत दावारी हैं उठ्रमय निकालकर हम लोगों को आसिरवात देने आये सब्बत लेने के बाद आज पहला केविनेट का बैठक संब्भन हुआ है जिसमें हम रोगों ने जो चुनाव केंपेनिंग के दवरान मोदी की गारंटी में जो अमनों का वादा भी है कि जो पिछले पांच वर्सों में कांग्रेस पार्टी की सरकार में जो गरीव लोग 18 लाक प्रधानुंत्री ग्रामिड आवास से बंचित होगे उनको मकाम देने का काम करेंगे हमारे सुष्री प्रधानुंत्री श्री नरेन मोदी जी ने भी 36 गड़ की जनता से वाता किया था कि हमारी सरकार बनेगी तो जो भार्ति जनता पार्टी का मुख मंत्री होगा वह सबसे पहला काम 18 लाक आवास सुखित करने का काम करेगा और आज वही काम हम लोग पहले केमिनेट में कियें आज केमिनेट में हमनों का एक मात्र भी से वही था इसमें 18 लाक लोगों को आगे प्रधान मंत्री आवास कि सुखिती देंगे इस पर आज निर्ने लिया गया है और आने वाले समय में उस पर कारवाही भूगी प्रधान मंत्री आवास मिलेगा उसके लिए जो ही आज हम सब लोग कर रहे हैं अलाकि पिछकी सरकार ने प्रदेश को आजिक रूप से खुखला कर दिया है फिल्वी जो कि इतना बड़ा जरादेश प्रदेश के मताताओं ने भाते जन्ता पार्टी को दिया है तो हम लोग मोदी की कारंटी में जो आगा चत्तिगर की जन्ता से किये हैं उसका सत्वर्तिस्त पावन करेंगे आने वाले पांच और सो में सभी कामों को पुरा करेंगे और केबिनेट बैठक के पास्चाथ चुकि आजे पहला दिन था हम लों के लिए वैसे कल सपत गरहन के बाद विधिवत पुझा आसना करके हम तीनों अपने बनिकंश में बैठे और आज पैता बैठक था तो सभी विभागों के जो सेकेटरीज हैं उनके साथ बैठे उनका परिचे हुआ और सभी लोगों ने अपने विभाग के विस्ते में चोटा प्रिफिन हम लों को दिया है अपने अगरत कराया है और हमने उनसे और प्यांगरत किया है आगे आप लोगों के साथ और आगे बैठेगे और थोड़ी और जानकारी लेगे अफ़र दिस्क्रस भी करेंगे उनसे अग्रत किया है अगर्वाद मैं प्यूश विश्रा एपियान नियूश से बस्तर की तीन बातें आपके संग्यां में लाना चाहता हूँ नगर्मार इसील प्लांट जो भी पूल रूप से शुरू भी नहीं हुआ है लेकिन वहाँ चोरी की बातातें ज्यादा हो गई सब्सक्राइबित हैं और तीषा नगर्मार में ज्गर्वाश ट्योरी वह हुआ रही है ऊसकी जानकारी आज ही हमको मिली है कि उसके विसे में कि हम जानकारी लेगे और जोबही आउसक कतम होगा और कि अद्धा है। और विपनाली सरकार के वाद को ठोड़ दीजिये। हम लोग जोड़िया रख होगा चेंटा इतना बड़ा कैनाते सब्ड़ norm को दिया है तो 36 गड़िया सबले बढ़िया इसको चरितात करते हुए हम पर काम करेंगे सब्सक्राइब करेंगे अपने कहां कि पुरानी सब्सक्राइब करते हैं उसके लिए हमारे पार्टी में भी कई अनुभी लोग हैं और फिर अब डबल इंजिन की सरकार है केंद्र में भी हमारी सरकार है यहां भी हमारी सरकार है तो आप समझ सकते हैं कि लबल इंजिन की सरकार तेजी से चलेगी नीचे से ओन दो लगा प्राइवासी चेत्रों के विग्राज के लिए प्राइवासी चेत्रों के लिए। से आजादी के प्राद्री दिनों में आदिवासी समाज जरूर कॉंग्रेस पार्ठी के भॉर्डविन के रूप में इस्तेमाद होता रहा है लेकिन जब सब्सक्राइब व्यारी बाजबी जी इस देश के बढ़ानमत्री पने तो उन्होंने जो च्छती जड़का जो ट्राइबल वाहूर एरिया है जो मत्रदेश में था और इस प्राइबल वाहूर इलाखे का समुझी दिविकास हो इसमें च्छतीर राज का निर्माण किया उसके बाद भारत सरकार में 25 बार ट्राइबल समाथ का समुझी दिविकास हो इसके लिए भारत सरकार में आधिम जाथी कल्यानमत्राले का गठन किया कि पयारhan बज़ट आधिम जाति कल्यानमwood रामणत्राले में हैं और मैं पिछले 20 साल सांसत था और मेरा सोवार था कि अ कि अट्रद जी की सरकार में सांसत था मोगी जी के सरकार रेता उनके परθमशान्कार म sachडमन्त्रिका बिदाईतों था तो आज इन घाती कल्लार मन्दाले से अपने छेत्र के विकास के लिए हमने बहुत वैसा लाया और आज आदिवासी समाज यह जानता है कि अगर आदिवासी समाज का मान और समान और विकास कोई कर सकता है तो वहां के जनता पार्टी है आज ये बताते कोई मुझे गौरोबता है कि जो देश का सरोचपत है महामईम रास्पती का उसमें आज आदिवासी समाज की एक महला स्रीमती द्रोपती मुरू रास्पती के पंच पर विराज मानें और ये काम कोई कर सकता है तो भाते जन्ता पांटिंग कर सकता है इसले बार 2018 के चुनाव में निश्चित रूप से कांग्रेस वाटी की लोग लुभावन जन घोसना पत्र के कारण आदिवासी समा थोड़ा भटकाव में आ गया था लेकिन पांस साल में वो भूल वो सुधर गया और इस बार जब हम लोग जाते थे छेत्र में चुनाव परजार के लिए तो सब गोंते थे अपनी भासा में कि ये दारी नहीं ठागा और इस बार नहीं ठागा है और जो पांस सालों में उनके साथ विश्वास घ्लाथ हुआ वो अधा खिलाबी कांग्रिस पार्टी की सरकार ने दिया उसका मज़ा कांग्रिस पार्टी को चखाए कि अधिया थे पार्टी को चुनावी पत्र मोजी की कारंटी में हमारे पार्टी में आस्वासन दिया है कि दो साल जन वह लोग सरकार में थे पंद्रवस तो दो साल का बोनस नहीं दे पाए थे वो बोनस 25 दिसंबर को जो हमारे नेता अटल यहानी वाजबी जी जो आतिजनता पार्टी के संसापक भी है चतिजगर राज के निर्माता भी है निश्चित रुप से दो साल का बोनस किसानों को देगे है कि अच्छिप एक चुदरां में आपकी आपके शर्ण पर वती करें शराब अंगरम शुरेरे के और पूर बट्टी साथा साफंधी को परेंगे अब एक एक तरदी को बन करेंगे है कि आप बंदी को बंद करना है कि अधि-ध्या आप से सवाज रहे अरे यह आवास को लेजर के आप में सिशह सबसे बहुत है प्रधान मंत्री आवास की प्रतीक्षा सूची थी, उस प्रतीक्षा सूची के लोगों के फ़हाएं गया थी प्रतीक्षा सूची भी ले ली गई पूरी और आगे और माने मुख्मंत्री जी आपको पताएंगे, सारी सूची यो पर काम हुआ है, वो फॉर्म जो प्रतीक्षा सूची वाले थे, उन्होंने भर करके हमको दिया है, वो हमारे बास रखा है, अगर हमारी सरकार ना आती तो में हम आंदोलन करते हैं, परतु आज जनता क्या शेबाद से सरकार है, और इसलिए अधरिन मुख्मंत्री की उस पिसे में विस्तार से हम से ओर वाले थे, ज़िए पर अधरिन की तरह प्रतीक्तर ना जो परकी तरफ देएंगे, वाले कथी सूची रख वाइसे देएंगे, मैं कहां चुका हूँ कि मोदी की गारंटी में जो ही वाता हमारी पार्टी ने चंदीर गणती जनता से किया है, वो सत परतिसत उसका पानब होगा. मुख्यमंत्री जी इंदर मैं अभिश मलिक प्रिक के से इंदर, आप तक पुछ नहीं होगी चेहरा ना इस प्रिक दिके को, मैं आप से सिर्फ एक सवाद हुशा चाहता हूँ कि आप एस ट्राइबल चीप इनिसर बने हैं, ट्राइबल सो इंदर एक जो मेजर धायर्थी र देखें वेसे तो, मैं आप लोगों को कह चुका हूँ कि इतना मान और समान आधिवासी समाज का भरती जन्तापार्टी ने बढ़ाया है, उतना किसी पार्टी ने नहीं बढ़ाया है, और आज जो इकाम पिछले 15 वर सुमबे भरती जन्तापार्टी के सरकार के माधिम से तो भी ट्राइबल लोगों के हित में हुए, आपको मैं बताना चाहूँगा कि पहले ट्राइबल छेतर में और ग्रामीड छेतर में गुपमरी होती थी, लोगों को अनाज ने मिनता था खाने के लिए, तो लोग कोदो कुट की गोंदली खाते थे, महुआ कुबाल के उसमे सराई का बीज मिला की खाना पड़ता था, उसके बाद भी बच्चे उपास होते थे, लेकिन जब वो 36 गड़ में भाते जंदा पार्टी की सरकार बनी, तो सस्ता नाद देने का काम सुरू हुआ, पहले तीन रुप्या किलो में देना सुरू किये, फिर दो रुप्या में, और इसके लिए हमारे पूरो मुख्यमंत्री रमन सिंग, डॉक्टर रमन सिंग, चावरो वाले बाबा के नाम से भी विख्यात हुए, आज कहीं कोई भोगमरी नहीं, तो ये तो हमारे आदिवासी समाज के लिए बहुत बड़ा हेच्जिमेंट है, और भी हर छेतर में 15 साल में विखास के काम हुए, सिच्छा के छेतर में, चीकित्सा के छेतर में, इतना तक कि भाती जंदापार्टी की सरकार ने जो गरीब माता पिता है, उनकी बेटी की साधी तक की भी चिंता किये, और हम तो कहते थे कि मलदब इतना काम किये कि बच्चा जब मा के गर में तब स सरकार कोई नकोई उदना चला कर उनका सेवा करने का काम की, इसमें ज्यादा दिवसों को इतलाब हुआ है। इसमें भी जियोट ओर्डेंस की बात भी थी, फिर कामें भी सरकार ही, फिर आप लोग ने खते जार को बड़ा खुद्धा मनाया, तो क्या जियोट ओर्डेंस के लिए, क्योंकि राजर सुरी भाग से लेंके, रेज खरन से लेंके, हर छेतन, बच्चा जार काम आभी है, आ बच्चार सरकार परदास नहीं करेगी, ऐसी कोई चीज सामने आने पर उस पर जांच करके, दोसी पाई जाने पर सक्ति से करवाई सरकार करवाई, इसे अलावा, कॉंग्रेस की जो गवाण जांच करी हो जना है, इसे लाव इंटी जाच बिजी फिल आप मेरा, ये कंट्यूर रहेगे कि इस सिर्फ बन कर देंगे आप लोग, इस सब के समिच्छा करेंगे, और जैसा उजित होगा विसा निर्मे आने वाले समय लेंगे, इसे जबिटा जूता है, इसे समय नक्सरवार को लेकर आपको क्या पानी की? इस किसार ने सोचे ही है, कहीं कि पिस्वी सरकार ने तो उपना बढ़ाने के लिए धन्वानतार को बढ़ावा दिया, लेकिन कैसे धन्वानतार पर रोग लगे, इस पर हमारी सरकार सोचे ही? नकसरवाद के खिलाब हमारी सरकार मजबूती के साथ लड़ाई लड़ी, और आपको जो हमारी सरकार है, यह भी लड़ी. सिम्ताप, सिम्ताप मैं संजेश के खरूँ, सबाले हैं कि आप लोगों को बहुत बढ़ा मुद्दा बनाया था, पुरे चुनाव और भ्यान के दोराँ, और प्येम साथ से रेकर के आपके कमाम लेकावने आप सबने कहा था, कि सरकार बरीजी को उसके खिलाब ताबाई हो होगी जिलोगों को ने उसके जड़वियां के लिए उसके खिलाबाई है, तो पहली चैपलेट हो गहीं, आगे क्या आपका रूप है उसके पूरे प्रेस की हुआ है आपकी दरब से नहीं है, उस पर भी हमने कहा है, हमारे आदाने पधामंती जेमें ने में भी कहा है, जार करिये उस पर भी उचित कदम लेंगे। सब्सक्राइब राजगीत नहीं करने तो एक कॉंग्रेस समाथ उठा रहे हैं कि आजगीत चाहिए जो राजगीत है उसके परति हम लोक सब आदा का बहुं रखते हैं लेकिने सारा कारकम ये राजगोंता ही करता है उसके रुसक्राइब चलना पड़ता है अरे अब तुस काले सब बतले हैं तुका इंजाल के रहे हैं सब्सक्राइब ये खूब करने की कुशिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अब आप लोग किस तरह से आगे बढ़ेंगे या उसे लेकर क्या करेंगे हम तो फुरू से मदलब हमारे अरादर स्री राम है अब ये लोग तो पाखट किये ना पाखट किये रोट लेने के लिए इस समसारा नोटन थी किये लेकिन जनता तो नोटन की सबस्ती है ना उसका परिणा देख लेना है को पैटीज में आगे कर्मचारियों को लेकर किस तरह सब्कानी है लगातार बैइन की बैठाट चालिए सब्के साथ नहीं होगा जिन पुलिस अधिकारियों ने मतरकारों के या बाकी लोगों के घरों में पुलिस बेच कर दराते देख आज भी वो पत्पे विराजीत है तब तक निटेंगे सब्सक्राइब तो आपकी ये जो सरकार है जो ये पंदिवर्सी जो सरकार चलेगी इसमें ऐसी कौन सी योजना लेके आएंगे जिसमें आपका राम चले जो मुंदीब की गारंटी में उसको आप एक बार पुरा समझ लेजिए चले दंवा अपकी कुटे रहेंगे ढ़ा स्वाल में वाल म Пटे देवा किमें आपकाए खिए सब्सक्राइब ढहरा पिल्ते रहेंगे करने में को है प्रेस कॉंफरेंस के दौरान तमाम जो पत्रकार हैं उनके सवालों का जबाब दिया